नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो हम पढ़ने वाले हैं थ्योरी की कुछ इंपॉर्टेंट MCQ जो कि ITI electronics mechanics second year स्टूडेंट्सों के लिए होने वाले हैं। अगर आप सभी लोग दोस्तों मेरी वीडियो देखते हैं तो आपको याद होगा कि पिछली जो मैंने वीडियो अपलोड की थी जिसमें कि मैंने आपको बताया था चॉपर्स के बारे में कि चॉपर्स क्या होता है, साथ ही साथ उसमें बताया था AC link chopper and DC link chopper, step up, step down and inverting chopper के बारे में। तो अगर आप सभी लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा तो जाकर देख लो, क्योंकि इस वीडियो में दोस्तों जितने भी MCQ हम पढ़ने वाले वो सभी चॉपर से रिलेटेड हैं। और अगर आप सभी लोग चॉपर्स के बारे में नहीं जानते तो आपको MCQ नहीं आने वाले हैं। तो एक बार अगर आप सभी लोग नहीं जानते चॉपर्स के बारे में और आपने पिछली वीडियो को नहीं देखा था तो एक बार आप उस वीडियो को जाकर देख लें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी, या फिर आप चैनल पर विजिट करके देख सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों हम आपको बता दें, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो, उसके बाद जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर देना। और अगर दोस्तों अगर आप मुझसे कोई भी क्यूरी यहाँ पर पूछना चाहें, अगर आपको कोई प्रॉब्लम आए तो मुझे आप इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, मैं इंस्टाग्राम पर ज़्यादातर एक्टिव यहाँ पर रहता हूँ। इस लिस्ट में दोस्तों जो हमारा पहला क्वेश्चन वो है स्टेप अप Chopper में आउटपुट वोल्टेज का मान इनपुट वोल्टेज से होता है। अब देखिए मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ step up, step down, inverting chopper के बारे में। मैं फिर से बोलूँगा, जिन लोगों ने नहीं पढ़ा चॉपर्स के बारे में या वीडियो नहीं देखी तो जाकर देख लो, अदरवाइज इसमें मेरा क्वेश्चन जाता इसमें तेरह घाटा। तो चलिए इसका जो आंसर होगा दोस्तों वो होगा हाई। इसका हाई क्यों होगा, क्योंकि देखिए स्टेप अप Chopper है, स्टेप अप Chopper है तो इनपुट में जो वोल्टेज लेगा उससे उसको अप कर देगा, मतलब उसको बढ़ा देगा, मतलब कि ये भी स्टेप अप ट्रांसफार्मर की तरह काम करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर पूछा गया है स्टेप अप Chopper में आउटपुट वोल्टेज का मान इनपुट वोल्टेज से होता है, तो ये अधिक होगा यानी हाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, स्टेप डाउन Chopper में आउटपुट वोल्टेज का मान इनपुट वोल्टेज से होता है। ये देखिए उसका उल्टा पूछ लिया, यहाँ वहाँ पर पूछा था स्टेप अप के बारे में, यहाँ पर पूछ लिया स्टेप डाउन के बारे में। तो स्टेप डाउन Chopper है तो ऑब्वियसली बात है कि जो आउटपुट वोल्टेज मिलेगा वो हमें इनपुट वोल्टेज से कम मिलेगा यानी लो, तो इसका ये आंसर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, चॉपर्स कन्वर्ट। अब देखिए चॉपर्स क्या कन्वर्ट करता है, मैंने आपको पिछली वीडियो में डिटेल से सब कुछ बताया था, ठीक है, कि चॉपर्स क्या करता है, कितने प्रकार के होते हैं, कहाँ यूज़ करते हैं हम। इसके बाद जो चॉपर्स का काम होता है वो होता है डीसी को वेरिएबल डीसी में बदलना। अब यहाँ पर हमारे ऑप्शन दिए गए हैं AC to DC, DC to AC, DC to DC, AC to AC. तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा सी, डीसी टू डीसी। आपको बहुत सी जगह डीसी टू डीसी भी लिखा होगा तो आपको उस पर टिक कर देना है, ठीक है। हो सकता हो बहुत सी जगह नहीं लिखा हो DC to variable DC, but वहाँ डीसी टू डीसी लिखा हो तो उसको आप टिक जरूर से कीजिएगा, क्योंकि चॉपर्स का यही काम होता है डीसी को डीसी में बदलना, ठीक है। हाँ वो हम सभी लोग जानते हैं कि डीसी को वेरिएबल डीसी में बदलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a inverting chopper may be thought as a.
हम इन्वर्टिंग Chopper को किस तरह सोच सकते हैं या किसकी तरह सोच सकते हैं या क्या कह सकते हैं, ठीक है, कहने का मतलब। ऑप्शन है inverter with DC input, AC link chopper, diode rectifier, DC link chopper. तो देखिए पिछली वीडियो में मैंने आपको इसके बारे में बताया था, इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा बी, AC Link Chopper, क्योंकि हम AC Link Chopper को ही इन्वर्टिंग Chopper कहते हैं। अब AC Link और DC Link क्या है, देखिए जो AC Link में होता है वो AC Link करता क्या है, AC Link DC को दो स्टेज में बदलता है, ठीक है, लेकिन जो DC Link Chopper होता है वो केवल सिंगल स्टेज में ही डीसी को डीसी में बदलता है। मेन रूप से यही डिफरेंस होता है। बाकी आप और डिटेल से जाना चाहें तो उन वीडियो को जरूर से चेकआउट करिएगा। नेक्स्ट है a chopper is a, chopper क्या है? Time ratio controller, AC to DC converter, DC transformer, high speed semiconductor switch. तो जो इसका करेक्ट आंसर होगा वो होगा option D, high speed semiconductor switch. अगर दोस्तों आप electronics mechanic 2nd year के स्टूडेंट हैं और इसको देख रहे हैं तो इनमें से दोस्तों कोई भी क्वेश्चन आपके थ्योरी के एग्जाम में आ सकता है Chopper से रिलेटेड। चॉपर्स एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारी power electronics में, ठीक है, तो इसके बारे में आपको जरूर से आना चाहिए। इससे रिलेटेड डेफिनेटली कोई ना कोई क्वेश्चन आएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दोस्तों पूछा गया था हमसे कि चॉपर्स क्या होता है। अब देखिए मैं ऑलरेडी डिटेल से बता चुका हूँ, तो जो इसका करेक्ट आंसर होगा वो होगा option D, high speed semiconductor switch, क्योंकि हमें पता है Chopper होता है वो एक हाई स्पीड स्विच भी होता है और सेमीकंडक्टर से उसको बनाया जाता है। मतलब कि जो स्विच होता है स्विच के लिए हम सेमीकंडक्टर का यूज करते हैं, जहाँ पर बीजेटी हो गया हो, मॉसफेट हो गया हो, ठीक है, जीटीओ हो गया हो और भी वगैरह वगैरह। नेक्स्ट क्वेश्चन है in the dash type of chopper two stage conversion take place. इनमें से कौन सा Chopper है जो कि दो स्टेज में कन्वर्ट करता है, जो कि कन्वर्जन के लिए दो स्टेप लेता है, एसी से DC, AC link, DC link या नन ऑफ देम। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी, यानी AC Link Chopper, क्योंकि हम सभी लोग जानते हैं जो AC Link Chopper होता है वो, वो दो स्टेज में डीसी को डीसी में कन्वर्ट करता है। Which device can be used in a chopper circuit? BJT, MOSFET, GTO, all of them. तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा डी, ऑल ऑफ देम, क्योंकि ये सभी सेमीकंडक्टर्स हैं, इनको हम स्विच की तरह अपने Chopper में यूज करते हैं। फिर से बोलूँगा, अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप मेरी लास्ट वीडियो को जरूर से चेकआउट कीजिएगा, जिसमें कि मैंने आपको बताया था चॉपर्स के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, what the duty cycle of a chopper. अब देखिए ऑन स्थिति में बोला गया है, ठीक है, इसकी ड्यूटी साइकिल क्या है, तो यहाँ पर ऑप्शन दिए हैं T on by T off, T on by T, T by T on, T off into T on. तो जो इसका करेक्ट आंसर होगा वो होगा option B, T on by T.
नेक्स्ट है the below given figure is that of a dash, यहाँ पर ब्रैकेट में लिखा हुआ है IGBT is used as a chopper switch. यहाँ पर जो स्विच में आईजीबीटी को यूज किया गया है, ठीक है। तो बताना ये कौन सा चॉपर है, step up step down chopper, step down chopper या स्टेप अप चॉपर या नन ऑफ देम। तो जो इसका करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी, यानी स्टेप डाउन चॉपर। अब आप लोग बोलेंगे भैया आपने कैसे पहचाना कि स्टेप डाउन चॉपर है, तो भैया इसमें स्विच यहाँ यूज किया गया है इसलिए स्टेप डाउन चॉपर है, ठीक है। इंडक्टर इसमें यहाँ पर स्विच है और यहाँ पर इंडक्टर, इसलिए अगर आपने फिर से बोलूँगा आप वो वाले वीडियो जरूर से चेकआउट कीजिएगा, उसमें मैंने आपको बताया था। नेक्स्ट है the below given figure is that of a, दिया गया चित्र किसका है, मतलब हमें बताना है कि ये कौन सा चॉपर है। Step up step down chopper, step down chopper, step up chopper and none of them. तो जो इसका करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, यानी स्टेप अप चॉपर, क्योंकि इसमें स्विच का जो अरेंजमेंट है वो इस प्रकार से है और उसमें जो स्विच का अरेंजमेंट था वो कुछ इस प्रकार से था, ठीक है। तो इस प्रकार से दोस्तों मैंने आपको कुछ MCQ यहाँ पर बताए हैं इससे रिलेटेड। मुझे उम्मीद है कि आपको पसंद आए होंगे। सारे MCQ बहुत ईजी थे अगर आपने चॉपर्स के बारे में पढ़ा हुआ है। फिर भी अगर आपको कोई सवाल है, सुझाव है तो आप नीचे कमेंट्स में बता सकते हैं। और अगर आप मुझसे कोई पर्सनल बातचीत करना चाहें या कोई क्वेश्चन हो आपका, तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पर मैं ज़्यादातर एक्टिव रहता हूँ, तो वहाँ पर आप मिल सकते हैं, मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। साथ ही साथ आप हमें ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं और टेलीग्राम पर भी फॉलो करना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपसे कुछ और इम्पोर्टेंट MCQ या स्टडी मटेरियल वहाँ पर अपलोड करता रहूँगा। सभी सोशल मीडिया अकाउंट्स की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी, तो जाकर आप फॉलो कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है दोस्तों कि आपको यहाँ पर इन MCQ में से कोई यहाँ पर क्वेश्चन या सवाल सुझाव नहीं रह गए होंगे। अगर फिर भी आपको कोई सवाल है, सुझाव या कोई डाउट रह गए हो तो नीचे जाओ, कमेंट सेक्शन में बताओ। वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कर दो, शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ ताकि वो लोग भी इसको देख सकें। तो बस दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं फिर किसी वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।